दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि आपको या ऐसे कौन सा लक्षण है जो आपको बार-बार आते हैं या आप महसूस करते हैं और वो diabetes के लक्षण भी हो सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। पहला लक्षण है दोस्तों कि आपको थकावट महसूस होना। आप समझ ही नहीं पाते कि थकावट किस चीज़ से है, लेकिन खून में ज़्यादा शुगर की मात्रा है, ज़्यादा शक्कर की मात्रा है तो इंसुलिन कम होने की वजह से वो बाहर निकल नहीं पाती, खून में होने वाली शुगर कम नहीं हो, हो पाती और इसीलिए आपको दिन भर थकावट महसूस होती है। पूरी नींद लेने के बावजूद भी आपको ऐसे लगता है कि मेरी नींद नहीं हुई है। इसका कारण diabetes हो सकता है। दूसरा लक्षण है दोस्तों, बहुत पेशाब होना, खूब पेशाब होना या बार-बार पेशाब को जाने के लगना। ये लक्षण हमेशा रात में पाया जाता है और अगर आप रात को सोने से पहले बहुत सारा पानी पीते हैं तो भी आपको रात में पेशाब के लिए उठना पड़ सकता है। लेकिन अगर आप सोने से पहले बहुत सारा पानी नहीं पीते और इसके बावजूद आपको बार-बार पेशाब के लिए उठना पड़ता है तो यह diabetes हो सकती है। तीसरा लक्षण है दोस्तों कि मुंह का सूखा पड़ना। दोस्तों, सलाइवा में होने वाली शुगर मुंह में होने वाली पानी को खींच लेती है, डिहाइड्रेट करती है और यही वजह है कि आपका मुंह सूखा पड़ता है, जो एक diabetes का लक्षण भी हो सकता है। बहुत सारे पुरुषों में ऐसे पाया गया है कि अगर उनके खून में होने वाली शुगर की मात्रा ज़्यादा है तो उनमें इम्पोटेंसी यानी नपुंसकता भी आ सकती है और यह एक diabetes का लक्षण हो सकता है। आगे का लक्षण है दोस्तों blurred vision यानी धुंधला दिखना। कुछ लोगों को कोई कारण नहीं होता, चश्मे का नंबर भी नहीं होता, फिर भी धुंधला दिखता है। डॉक्टर के पास जाने के बावजूद आंखों के डॉक्टर बोलते कि आपकी आंखें, आपकी नज़र पूरी तरीके से अच्छी है और यह होने के बावजूद भी आपको धुंधला दिखता है, तो यह एक diabetes का लक्षण हो सकता है। कुछ लोगों में उनके जख्म ठीक नहीं हो पाते, जल्दी ठीक नहीं पाते। अगर किसी का जख्म ठीक होने में चार से पाँच दिन लगते हैं तो diabetes होने वाले लोगों के जख्म जल्दी ही नहीं हो पाते, उनमें इन्फेक्शन होता है।
और यह एक diabetes का लक्षण हो सकता है। अगला लक्षण है दोस्तों बार बार इन्फेक्शन होना। बहुत सारे लोगों में ऐसे होता है कि कभी नाक का इन्फेक्शन, कभी लूज मोशंस होना, कभी पेट दुखना, कभी आंखों का इन्फेक्शन होना, कभी कान का इन्फेक्शन होना, कभी गले का इन्फेक्शन होना। एक इन्फेक्शन ख़त्म होते होते दूसरा इन्फेक्शन हो जाता है, जो जिसे रिपीटेड इन्फेक्शन कहते हैं। महिलाओं में यूरिन के ट्रैक में इन्फेक्शन होता है, वह भी बार बार होता है। ऐसे लोगों में अगर बार बार इन्फेक्शन होते हैं तो यह एक diabetes का लक्षण हो सकता है। तो ऐसे इन्फेक्शंस को नज़रअंदाज ना करें, सिर्फ इन्फेक्शंस की दवाइयाँ ना खाएं, आपके शुगर्स को चेक करते रहें। खून में ज़्यादा होने वाले शुगर को कम करने के लिए ज़्यादा शरीर में पानी होने की ज़रूरत होती है और इसीलिए किडनी को बहुत सारा काम पर करना पड़ता है। जब शुगर ज़्यादा होती है तो पानी भी ज़्यादा जाता है और यही वजह है कि बार-बार यूरिन लगता है। इसीलिए शरीर का पानी कम होता है और अगर आपको शरीर का पानी कम होकर बार-बार प्यास लगती है तो यह एक diabetes का लक्षण हो सकता है। आपने कभी ध्यान दिया होगा या नहीं दिया होगा, आप गौर से सोचिए, जिस दिन आप मिठाई खाते हैं या ज़्यादा मीठा खाते हैं उस दिन आपको बार-बार पानी पीने की इच्छा होती है, बार-बार प्यास लगती है। आगे का लक्षण है दोस्तों कि दिन भर कुछ करने की इच्छा ना होना, यह भी एक diabetes होने का लक्षण हो सकता है। हाई शुगर होने की वजह से पेट के डाइजेशन में भी प्रॉब्लम हो सकती है और यही वजह है कि कुछ लोगों में अचानक से लूज मोशन होना, उल्टियाँ होना या जी मचलाना जैसे लक्षण आ सकते हैं जो diabetes को इंडिकेट करने वाले लक्षण होते हैं। अगर आपकी स्किन यानी त्वचा रूखी सूखी है, खुजली वाली है, वो हमेशा ड्राई ही रहती है, आप कुछ भी करें फिर भी वो अच्छी सी नहीं रहती, ड्राई हो जाती है, तो यह एक diabetes का लक्षण हो सकता है। और भी बहुत सारे स्किन की शिकायतें होती है, जैसे कि ज़्यादा शुगर होने की वजह से नब्ज़ों को डैमेज होता है तो उस जगह को सेंसेशन अच्छी तरह से नहीं हो पाता, उस जगह का सेंसेशन पूरी तरीके से चला जाता है या कम होता है। इसीलिए उस जगह पर झुंझुनाहट होना, मूंगी आना या वह जगह यूजुअली हाथ और पैर सुन हो जाना, ऐसे लक्षण आ सकते हैं। तो ऐसे लक्षण होते हैं तो आपको diabetes के बारे में या आपकी शुगर चेक करने के लिए सोचना चाहिए। डाय अगर आपके शरीर में होने वाली शुगर की मात्रा ज़्यादा है तो आप आप जो खाना खाते हैं उसमें होने वाली चर्बी सारी आपके पेट के आसपास जमा होती है और आप ओबेसिटी का शिकार बन जाते हैं। तो इसीलिए अपनी शुगर्स रेगुलरली चेक करते रहिए, खुद पर ध्यान दीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बड़ा थम्स अप ज़रूर दीजिए। Bye bye.